अमीर चंद, कादर खान, दो शरारती बेटे, सोनू, संजय दत्त और मोनू, गोविंदा के बदकिस्मत पिता हैं। दोनों हमेशा शरारत करते रहते हैं। उनमें से अधिकतर वो अमीर चंद से धन चोरी करने का लक्ष्य रखते हैं। शुरुआती दृश्य में वह गैंगस्टर के रूप में नाटक करते हैं और अपने पिता को बुलाते हैं। उनसे कहते हैं कि यदि वह जीना चाहते हैं तो एक बड़ी राशि दे। योजना विफल हो जाती है क्योंकि अमीर चंद टैक्सी का चालक बन जाता है जिसमें वे भाग रहे थे। बाद में उन्होंने शकुंतला, बिंदु के साथ अपने पिता की शादी को फिक्स किया और उसके भाई जमनादास, असरानी से अग्रिम दहेज के रूप में एक लाख रुपए ले लिए। यह योजना भी असफल हो जाती है क्योंकि अमीर चंद जामनादास और उनकी बहन को अपनाने से इनकार करते हैं। अमीर चंद अपने बेटों को जीवन में गंभीर होने की चेतावनी देता है। उन्होंने मोनू से कार्यालय में जाने के लिए कहा और सोनू को गोवा जाकर कुछ पैसे लेने के लिए भेजा जो उन्होंने किसी को उधार दिए थे। जबकि मोनू लड़कियों के छात्रावास में घुसकर ऋतु, करिश्मा कपूर के साथ छेड़छाड़ करता है, वहीं सोनू गलती से पैसे लेने गुलजारी लाल वर्मा, अनुपम खेर के यहाँ जाता है। वहाँ वह पूजा पूजा बत्रा से मिलता है। ऋतु और पूजा दोनों गुलजारी लाल की बेटियाँ हैं। सोनू और मोनू क्रमशः पूजा और ऋतु से प्यार करते हैं। सोनू मोनू को उसका चाचा बनकर को गोवा में बुलाता है। पूजा के विवाह उससे करने के लिए। ऐसे भ्रम की एक श्रृंखला की बन जाती है, क्योंकि गुलजारीलाल की बहन संतो, अरुणा ईरानी भी मोनू चाचा के रूप के साथ प्यार में पड़ती है। समस्या से छुटकारा पाने के लिए सोनू और मोनू ने चट्टान के ऊपर से अंकल की एक डमी फेंक दी। लेकिन अस्तित्वहीन चाचा की हत्या के लिए उन्हें गिरफ़्तार कर लिया जाता है। अमीर चंद को इसके बारे में पता चलता है और वह गोवा अपने सहायक कुंज बिहारी लाल, सतीश कौशिक के साथ पहुँचते हैं। वह गुलजारी लाल के साथ पुलिस स्टेशन जा रहे होते हैं तो उनका भाई आशीष विद्यार्थी द्वारा अपहरण कर लिया जाता है। भूतनाथ, परेश रावल की मदद से मोनू और सोनू जेल से भागते हैं और अपने पिता और होने वाले ससुर को बचाते हैं। इस प्रकार वह योग्य बेटे साबित होते हैं।